हेलो फ्रेंड, मैं सौरभ गुप्ता आप सभी का आज के सेशन में स्वागत करता हूं। दोस्तों, PSYCHIATRIC NURSING सब्जेक्ट के अंतर्गत हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं जो कि आपके लिए अपकमिंग एग्जाम में बहुत ही बेनिफिशियल होने जा रहे हैं। तो हर एक क्वेश्चन को ध्यान से समझना है क्योंकि हर एक क्वेश्चन के अंदर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट छुपा हुआ है। इसके अलावा जो डिफरेंट ऑप्शंस हैं वो आपके लिए डिफरेंट डिफरेंट कंसेप्ट कंसेप्ट लेकर के आने वाले हैं। तो कुल मिलाकर के क्यूमुलेटिव कंप्रहेंसिव पैकेज है साइकेट्रिक के, बहुत अच्छे आ, हमारा जो नॉलेज है बूस्टअप होने जा रहा है। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए ताकि आपसे कोई भी जानकारी मिस ना हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक करना ना भूलें और इसे अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। सेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपको हमारे कोचिंग के बारे में नहीं पता है तो जान लीजिए इसको। Vinayak Nursing Academy के नाम से आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और हम इंडिया में सबसे कम कीमत में कोचिंग प्रोवाइड करते हैं। Best and qualitative education in affordable prices में देना हमारा एक लक्ष्य है, ठीक है। तो बहुत ही कम प्राइस में, रीजनेबल प्राइस में आपको ये कोचिंग मिलने वाली है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। Double nine five zero seven double five one eight six, नौ पचास सात सौ पचपन एक सौ छियासी पर आप संपर्क करके आप हमसे अधिक डिटेल ले सकते हैं। इसमें आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, वीडियो लेक्चर्स आपको मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा इस वीडियो लेक्चर्स के साथ साथ आपको फ्री pdf notes का ऑप्शन मिलेगा जिसको कि आप ऐप के अंदर डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। इसके साथ साथ आपको MCQ सेशन भी आपको ऑप्शन में फ्री रहेगा ताकि आप जब चाहे आप अपने नॉलेज को असेस कर सकते हैं। तो इनके लिए आपको अलग से कोई चार्ज देने की जरूरत नहीं है। पूरा कंप्रहेंसिव पैकेज है जिसको कि हमने नाम दिया है ऑल इन वन। सारा आपका मटेरियल, सारा आपको जो भी आपकी रिक्वायर्ड चीज़ है वो आपको एक ही पैकेज में मिल जाएगी, अलग अलग पैकेज खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो बहुत ही रीजनेबल प्राइस है और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। आप हमारे ऐप को एक्सेस करना चाहते हैं तो गूगल प्ले स्टोर पर Vinayak Nursing Academy के नाम से आप हमारे ऐप को एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का session. First question is clang association means. Clang association होता क्या है? क्लैंग एसोसिएशन जो होता है वो किसका पार्ट होता है? थॉट डिसऑर्डर का पार्ट है। क्लैंग एसोसिएशन किसका पार्ट है? थॉट डिसऑर्डर का पार्ट है। इस एसोसिएशन में क्या करता है व्यक्ति, जैसे मैं यहाँ पे कुछ लिख रहा हूं example, cut, but, put, shut, nut, इस तरीके के वर्ड यूज करता है। क्लैंग एसोसिएशन में क्या है, किस तरीके के वर्ड प्रोड्यूस करेगा जिनका प्रोनाउंसिएशन ऑलमोस्ट सेम है। तो यहाँ पर व्यक्ति जो है इस तरीके के वर्ड बोलता है जो कि साउंड के माध्यम से एक दूसरे से कनेक्टेड है। साउंड के माध्यम से मतलब अगर हम देखें तो इनका जो प्रोनाउंसिएशन है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, लेकिन इनके बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, कोई इनका लॉजिकल मीनिंग नहीं है, लेकिन फिर भी व्यक्ति इस तरीके के शब्द रखता है, वो कहलाता है क्या आपका क्लैंग एसोसिएशन। तो यहाँ पर ऑप्शन की बात करते हैं इम्पेयर्ड वर्बल कम्युनिकेशन। तो ये आपका बोलना किससे संबंधित है, वर्बल कम्युनिकेशन से संबंधित है, जो कि कैसा हो चुका है, इम्पेयर्ड हो चुका है। तो ये आपका ऑप्शन हो सकता है। Second is risk for violence. यहाँ पर वायलेंस का कोई ऑप्शन नहीं है। वायलेंस मतलब होता है एक्सेसिव या हाइपर एक्टिविटी का होना, जिसमें पर्सन वो हाइपर एक्टिविटी जिसमें व्यक्ति अपने को या दूसरों को नुकसान पहुंचा सकता है। इनइफेक्टिव हेल्थ मेंटेनेंस, अगर हेल्थ को प्रॉपरली मेंटेन नहीं कर पा रहा है तो क्या उसको कहेंगे क्लैंग एसोसिएशन? नहीं कहेंगे। Disturbed sensory perception, disturbed sensory perception में क्या आता है आपके हेल्यूसिनेशन एंड इल्यूजन में आता है। क्या आता है? हेल्यूसिनेशन एंड इल्यूजन आता है। तो ये परसेप्शन का डिसऑर्डर तो है नहीं, क्योंकि क्लैंग एसोसिएशन हमने कहा है किसका डिसऑर्डर है, थॉट का डिसऑर्डर है। क्लियर है? तो आपका ऑप्शन जाएगा इसमें ए। अब आप कहोगे कि सर क्वेश्चन में तो वर्बल वर्ड दिया गया है और आप कह रहे हो कि ये थॉट का डिसऑर्डर है, तो जो हम सोचते हैं वही तो बोलते हैं। हम थॉट को कैसे असेस करते हैं, हम थॉट को कैसे असेस करेंगे? With the help of speech. हम थॉट को कैसे असेस करते हैं? With the help of speech. इसलिए जब भी थॉट को असेस करना हो हम किसको असेस करते हैं? स्पीच को असेस करते हैं। थॉट फास्ट बन रहे हैं या स्लो बन रहे हैं ये किस पे दिखाई देगा हमको? स्पीच पर। अगर व्यक्ति तेज बोल रहा है इसका मतलब थॉट फास्ट बन रहे हैं, अगर व्यक्ति स्लो बोल रहा है अगर इसका मतलब थॉट कम बन रहे हैं, अगर व्यक्ति बोलते बोलते रुक गया इसका मतलब थॉट ब्लॉक हो गया। अरे समझ में? तो थॉट हम कैसे ऑब्जर्व करते हैं, किसके माध्यम से ऑब्जर्व करेंगे हम थॉट? किस स्पीच के माध्यम से ऑब्जर्व करेंगे। इसलिए क्लैंग एसोसिएशन भी किसके माध्यम से ऑब्जर्व होगा? आपके लैंग्वेज के माध्यम से, वर्बल कम्युनिकेशन के माध्यम से। क्लियर है? Next question is extremely depressed client, ऐसा क्लाइंट जो कि बहुत ज्यादा डिप्रेस है, परफॉर्म वेल, वो कब अच्छा परफॉर्म करेगा? In settings where they have, किस प्रकार की सेटिंग्स में, किस प्रकार के एनवायरनमेंट में ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड है वो कब अच्छा परफॉर्म करेगा? जब उसको दूसरों से सपोर्ट मिलेगा। पहला ऑप्शन क्या है कि जब उसको किसी दूसरे से सपोर्ट मिलेगा तब वो अच्छा परफॉर्म करेगा। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, जब उसके सामने रूटीन एक्टिविटीज हो जिनमें किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं हो, आज जैसा उसने एक्टिविटीज फॉलो की है अगले दिन भी वही एक्टिविटी फॉलो करेगा, उसके नेक्स्ट डे भी वही सेम एक्टिविटीज रहेंगी, तो एक फिक्स रूटीन है जिसमें किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं है।
Next is somebody to assist, उसके साथ उसकी मदद करने के लिए कोई है, तो इसी तरीके का सिमिलर ऑप्शन हो गया। Fourth one is varied activities, मतलब अलग अलग प्रकार की एक्टिविटीज ताकि उसको बोरिंग ना हो, क्योंकि एक तरह की एक्टिविटीज करते करते व्यक्ति बोर हो जाता है, तो उस बोरियत से बचाने के लिए उसके लिए अलग अलग डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज है ताकि उसके अंदर इंटरेस्ट बना रहे। ये चार ऑप्शंस हैं, ये मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है, लेकिन आपको जाना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। एक्सट्रीमली डिप्रेस्ड क्लाइंट के लिए कौन सा मेथड इसमें से सही रहेगा। अगर मैं बात करूं सपोर्ट फ्रॉम समवन, अगर दूसरों से लाभ लेने की बात हो तो ऑलरेडी डिप्रेस्ड व्यक्ति के अंदर क्या है, इन्फीरियोरिटी की फीलिंग है। क्या है, इन्फीरियोरिटी की फीलिंग है कि मैं दूसरों के जैसा नहीं हूं या मेरी क्षमताएं दूसरों से कम है, उसको अपन बोलते हैं फीलिंग ऑफ इंफीरियोरिटी। ऑलरेडी है ये फीलिंग्स पेशेंट के अंदर है और हम उसको कह रहे हैं कि आप दूसरों से मदद लीजिए, तो हो सकता है उसकी इस फीलिंग में क्या हो जाए, बढ़ोतरी हो जाए, ये फीलिंग उसकी बढ़ जाए, जो कि हमारे लिए कैसी है, हार्मफुल है। क्योंकि अगर पेशेंट के अंदर ये फीलिंग्स बढ़ रही है तो उसके अंदर डिप्रेशन और ज्यादा सीवियर हो जाएगा। समबडी टू असिस्ट, सिमिलर इसी तरीके का ऑप्शन हो गया। वेरिड एक्टिविटीज में क्या होता है, यह व्यक्ति डिप्रेस्ड होता है तो उसके सोचने समझने की जो क्षमता होती है और उसका जो कॉग्निटिव प्रोसेस होता है वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति क्या होता है कि जब अलग-अलग प्रकार का काम दिया जाएगा, जब अलग-अलग प्रकार की एक्टिविटीज होंगी तो व्यक्ति का उसमें थॉट प्रोसेस इन्वॉल्व होगा, जो कि व्यक्ति के लिए कैसा होता है, इरिटेटिंग होता है। अगर व्यक्ति किसी चिंता में डूबा हुआ है, जैसे कि हम लोग भी नॉर्मली देख सकते हैं कि अगर कोई हमारा फ्रेंड या परिवार का सदस्य अगर अपने ही थॉट प्रोसेस में उलझा हुआ है और हम उसको डिस्टर्ब करेंगे जा करके, तो वो कैसा हो जाता है, इरिटेट हो जाता है, चिड़चिड़ा हो जाता है। ठीक है, तो इसी तरीके से डिप्रेस्ड पर्सन का है, ऑलरेडी उसका थॉट प्रोसेस गिल्ट में और एबनॉर्मल थॉट में घिरा हुआ है और आप उसको अलग-अलग तरीके की एक्टिविटी दे रहे हैं जो कि डिमांड कर रहा है, उसके अटेंशन को डिमांड कर रहा है, जो कि उस व्यक्ति के लिए कैसा होगा, इरिटेटिंग एंड एनोइंग, उस व्यक्ति को गुस्सा आ जाएगा जल्दी। ठीक है, तो ये हम नहीं करेंगे। रूटीन एक्टिविटीज क्या करेंगे, उस व्यक्ति को मोटिवेट करेंगे, क्योंकि उसको पता है कि मुझे अपना रोज का काम किस तरीके से करना है, तो आज जैसा किया वैसे ही कल करना है, उसमें मिनिमम यूज होगा उसके थॉट प्रोसेस का, इसलिए इन एक्टिविटीज को वो व्यक्ति आसानी से कर सकता है। तो हम किस तरीके की एक्टिविटीज प्लान करेंगे, रूटीन एक्टिविटीज प्लान करेंगे। Next is abnormal drowsiness in the day time, दिन में उनींदापन होना। ड्राउजीनेस का मतलब क्या होता है, उनींदापन, मतलब नींद आती है, हल्की हल्की झपकी आती है दिन में, ऐसा लगता है कि अगर हमको किसी ने जगाया नहीं या हमको किसी ने डिस्टर्ब नहीं किया तो हम सो जाएंगे। तो बिफोर स्लीपिंग बिफोर स्लीपिंग जो स्टेज होती है उसको अपन कहते हैं क्या? ड्राउजीनेस। बिफोर स्लीपिंग जो स्टेट स्टेट होती है, सोने से पहले की जो अवस्था होती है उसको अपन बोलते हैं ड्राउजीनेस। और ड्राउजीनेस वो कंडीशन होती है कि अगर हमको प्रॉपर स्टिमुलेशन नहीं मिले, प्रॉपर हमको स्टिमुलेंट्स नहीं मिले तो हम क्या करेंगे, सो जाएंगे। तो बिफोर स्लीपिंग जो कंडीशन है वो कहलाती है ड्राउजीनेस और उसको अपन बोलते हैं क्या, somnolence. Excessive day time sleepiness. तो ड्राउजीनेस तो सिंपल ये हो गया कि बिफोर स्लीपिंग जो कंडीशन होगी वो ड्राउजीनेस होगी, लेकिन ड्राउजीनेस कब हो रही है, दिन के समय हो रही है, उसको अपन क्या बोल रहे हैं, सोमनोलेंस बोल रहे हैं। नार्कोलेप्सी जो होती है जिसको कि अपन बोलते हैं स्लीप पैरालिसिस, स्लीप पैरालिसिस जो जो कि जिसका दूसरा नाम क्या है, कैटाप्लेक्सी। क्या बोलते हैं इसको अपन, कैटाप्लेक्सी। इसमें क्या होता है, सडन डिक्रीज मसल्स टोन हो जाती है। मसल्स टोन जो होती है व्यक्ति की वो सडनली डिक्रीज हो जाती है, इसलिए व्यक्ति लेट जाता है, गिर जाता है, लेट जाता है और चाह करके भी उठ नहीं पाता। ठीक है, तो उस कंडीशन को अपन बोलते हैं स्लीप पैरालिसिस। और दूसरा होता है इसमें day time sleeping, day time sleepiness, दिन में अत्यधिक सोना, तो वो कहलाता है कंडीशन क्या, नार्कोलेप्सी। तो नार्कोलेप्सी में दो कंडीशंस होती हैं, day time sleepiness plus sleep paralysis या कैटाप्लेक्सी। लेकिन ध्यान रखने वाली बात क्या है कि ये कैसा है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है। ये क्या है, ये कब होगा, जब न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर की कंडीशन होगी, मतलब न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर वाली कंडीशन में इस तरीके की कंडीशन नार्कोलेप्सी हमको देखने को मिलेगी। सोमनोलेंस ये नॉर्मल व्यक्ति में भी हो सकता है। नार्कोलेप्सी एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है। सोमनैम्बुलिज्म होता है स्लीप वॉकिंग, क्या होता है, स्लीप वॉकिंग, नींद में चलना। और नेक्स्ट is sleep ataxia. तो स्लीप एटेक्सिया ये इससे रिलेटेड टर्म्स नहीं है, क्योंकि स्लीप एटेक्सिया मतलब ये डिफिकल्टी इन वॉकिंग होता है, लेकिन स्लीप में डिफिकल्टी इन वॉकिंग ऑलरेडी ये टर्म रिलेवेंट नहीं है। ठीक है, तो क्वेश्चन हमसे पूछा है abnormal drowsiness in the day time is known as the somnolence. Next question is in a client with OCD. OCD के बारे में आपने पढ़ा है, ऑब्सेसिव, इसका पूरा नाम क्या होता है, obsessive compulsive disorder. Obsessive compulsive disorder, the rituals perform. अब देखिए ऑब्सेशन किसका डिसऑर्डर है, ये एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है, थॉट का डिसऑर्डर है। कंपल्सन किसका डिसऑर्डर है, ये है मोटर एक्टिविटी का डिसऑर्डर। हमारे थॉट इतने प्रोमिनेंट होते हैं, इतने ज़्यादा एग्जैगरेटेड होते हैं कि वो हमारे अंदर एंजाइटी क्रिएट करते हैं, और उस एंजाइटी को रिड्यूस करने के लिए हम क्या करते हैं, एक्टिविटी करते हैं, जो कि क्या कहलाता है, कंपल्सिव एक्ट कहलाता है। और कंपल्सिव एक्ट को हम दूसरे भाषा में क्या बोलते हैं, रिचुअल्स बोलते हैं। तो रिचुअल्स कह लीजिए या कंपल्सन कह लीजिए, इन दोनों का मतलब क्या है, सेम है।
तो the rituals performed by the client will help to, तो ये रिचुअल्स जो किए जाते हैं या कंपल्सिव एक्टिविटी जो की जाती हैं वो क्लाइंट को किसमें हेल्प करेंगी? Maintain hygiene, hygiene maintain help कर, में करने में हेल्प करती हैं क्या? देखिए कुछ ओसीडी फीचर्स ऐसे होते हैं जिसमें व्यक्ति वॉशर कैटेगरी का बन जाता है। कौन सी कैटेगरी का? वॉशर, जिसमें व्यक्ति बार बार अपने हाथ को धोता है। तो ऑब्वियसली अगर व्यक्ति अपने हाथ को धो रहा है तो हाइजीन मेंटेन होगी, लेकिन कंपल्सिव एक्ट, हाथ धोने का मेन पर्पज हाइजीन मेंटेन करना नहीं है। इसका प्राइमरी एम क्या है कि इन थॉट की वजह से जो एंजाइटी प्रोड्यूस होगी, इन थॉट की वजह से जो एंजाइटी प्रोड्यूस होगी उस एंजाइटी को रिड्यूस करना, वो किसका फंक्शन है? कंपल्सन का फंक्शन है। तो कंट्रोल द एंजाइटी, ये पिछले एग्जाम में पूछा वो क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ओसीडी में जो थॉट के बाद कंपल्सिव एक्ट किया जाता है, रिचुअल्स किया जाता है, उसका मेन कारण क्या है कि इन ऑब्सेशन की वजह से जो एंजाइटी जनरेट होती है उस एंजाइटी को रिड्यूस किया जा सके। प्रोवाइड सेफ एनवायरनमेंट, ये आपका ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। Attain primary for secondary gains, यहाँ पर सेकेंडरी गेन्स की बात नहीं हो रही क्योंकि यहाँ पर कोई भी सेकेंडरी गेन्स यहाँ पर नहीं होगा। सेकेंडरी गेन्स कहाँ पर हमने देखा था? हिस्ट्रियोनिक पर्सनालिटी में। जो हिस्ट्रियोनिक पर्सनालिटी वाले व्यक्ति होते हैं उनके अंदर सेकेंडरी गेन हमको देखने को मिलेगा। सेकेंडरी गेन क्या मतलब कि एक तो उनकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, दूसरा लोगों का अटेंशन मिलेगा, तो वहां पर ये सेकेंडरी गेन्स होता है, ओसीडी के केस में नहीं होगा। आपका ऑप्शन है बी। नेक्स्ट इज एक क्लाइंट विद स्किजोफ्रेनिया, एक व्यक्ति जिसको कि क्या है, स्किजोफ्रेनिया है, अनलाइकली टू डेमोन्स्ट्रेट, उसमें किसकी डेमोन्स्ट्रेशन की संभावना नहीं होगी। अनलाइकली टू डेमोन्स्ट्रेट का मतलब सिंपल मतलब है कि ऐसा कौन सा सिम्टम्स है जो कि नहीं मिलेगा। स्किजोफ्रेनिया वाले पेशेंट में लो सेल्फ एस्टीम देखने को मिलता है, एम्बीवैलेंस देखने को मिलता है। एम्बीवैलेंस तो हमारे ब्लूलर्स फोर ए में भी आता है। स्किजोफ्रेनिया के जो ब्लूलर्स फोर ए सिम्टम्स हैं उसमें भी हमको देखने को मिलता है एम्बीवैलेंस, जिसमें क्या क्या आते हैं, फेमस फोर ए आते हैं, फेमस फोर ए आते हैं, क्या आते हैं, affective disturbance, ambivalence, autistic thinking, associative looseness, ये चार सिम्टम्स आते हैं। तो एम्बीवैलेंस तो वैसे भी स्किजोफ्रेनिया का पार्ट है। वीक ईगो, ईगो जो होता है वो वीक होता है, मतलब वो रियलिटी को ऑब्जर्व नहीं कर पाता। तो साइको एनालिटिक थ्योरी में जो ईगो डिफाइन किया गया है, इड ईगो सुपर ईगो, उसका मतलब डिफरेंट है, और स्किजोफ्रेनिया के केस में जब ईगो डिफाइन किया गया है तो उसका मतलब डिफरेंट है, ठीक है। तो वीक ईगो मतलब कॉन्फिडेंस की कमी होना, इसके अलावा जजमेंट प्रॉपर नहीं होना।
ठीक है, तो सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ कॉन्फिडेंस, ये वाली जो फीलिंग्स है वो कम होती है, that is weak ego. Effective self boundaries, अपनी खुद की एक सीमा होना जिसमें कोई दूसरा पर्सन इंटरफेयर ना करे, ना ही उसके अंदर एंटर करे। कई व्यक्ति होते हैं जिनकी खुद की फीलिंग्स नहीं होती, खुद के ओपिनियंस नहीं होते, डिजायर्स नहीं होते, उनके डिजायर्स ओपिनियंस किसी दूसरे के द्वारा इंटरफेयर होते हैं। तो वहां पर हम कहेंगे कि इनके अंदर सेल्फ बाउंड्रीज नहीं है, खुद की कोई सीमाएं नहीं है जिसमें वो केवल खुद हो, दूसरा कोई उसके अंदर शामिल ना हो। ऑप्शन क्या कह रहा है कि स्किजोफ्रेनिया वाले पेशेंट के अंदर इफेक्टिव सेल्फ बाउंड्रीज मिलेगी, जबकि स्किजोफ्रेनिया वाले पेशेंट के अंदर इफेक्टिव सेल्फ बाउंड्रीज नहीं मिलती है। तो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है कि कौन सा ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो ये वाला सिम्टम्स हमको देखने को नहीं मिलेगा किसके अंदर, स्किजोफ्रेनिया वाले पेशेंट के अंदर। तो आपका ऑप्शन क्या जाएगा, C. Next question is according to the Freud, Sigmund Freud की बात कर रहे हैं, child adopts parental standards, traits and habit through. एक बच्चा जो होता है अपने पेरेंट्स के आदतों को, तरीकों को अपनाता है। ये किस लर्निंग का प्रकार है? Social learning. किस लर्निंग का प्रकार है? Social learning. सोशल लर्निंग का मतलब क्या होता है? लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन, देख करके सीखना। इसको अपन क्या कहेंगे? देख कर सीखना। लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन मतलब देख करके सीखना। अगर हम दूसरों को देख करके सीखते हैं तो उसको क्या कहेंगे अपन? सोशल लर्निंग कहेंगे। ठीक है, तो अब क्वेश्चन पूछा है कि एक बच्चा जो होता है अपने पेरेंट्स के स्टैंडर्ड ट्रेड्स, उनके व्यवहार, उनकी आदतों को अपनाता है, तो ये किसका प्रकार है? Regression, imitation, introjection and identification. अब ये जो है इन्होंने डिफेंस मैकेनिज्म के बारे में बता दिया। तो आइडेंटिफिकेशन जो डिफेंस मैकेनिज्म है, आइडेंटिफिकेशन में क्या होता है कि एक व्यक्ति अपने आप को दूसरों जैसा बनाने की कोशिश करता है। आइडेंटिफिकेशन में क्या करता है, एक व्यक्ति अपने आप को दूसरों जैसा बनाने की कोशिश करता है, और वो कब कहे करेगा, जब उसको दूसरे का जो करेक्टर है, सामने वाले का करेक्टर, बिहेवियर, उसकी पर्सनैलिटी उसको अच्छी लग रही है और उसको लगता है कि मेरे अंदर इस चीज़ की कमी है और मुझे उसके जैसा बनना है। जब उसके अंदर, व्यक्ति के अंदर इंफीरियर फीलिंग आएगी और वो सामने वाले जैसा बनना चाहेगा, तो उसके करेक्टर्स को कॉपी करता है, इमिटेट करता है, नकल करता है, उसके जैसा बनने की कोशिश करता है, उसको देख करके सीखता है। और इस डिफेंस मैकेनिज्म को अपन बोलते हैं आइडेंटिफिकेशन। तो आइडेंटिफिकेशन डिफेंस मैकेनिज्म का भी एक पार्ट है। और दूसरा पेरेंटल स्टैंडर्ड्स को लर्निंग करने का पार्ट है। फ्रूड ने कौन सी स्टेज में दिया था? साइकोसेक्सुअल स्टेज के अंदर दिया था। कौन सी थ्योरी में दिया था ये कंसेप्ट? साइकोसेक्सुअल थ्योरी के अंदर दिया था कंसेप्ट। इसके अंदर पांच स्टेज होती हैं, oral, anal, phallic, latency and genital. Oral, anal, phallic, latency and genital. पांच स्टेज में से जो फैलिक वाली स्टेज है, यहाँ पर इसने पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन दिया है। ना तो ओरल स्टेज में फोकस किया है, ना ही एनल स्टेज में। किस स्टेज पर फोकस किया है? फैलिक स्टेज पर। तो ये पूरा जो क्वेश्चन डिपेंड है वो किस स्टेज का पार्ट है? फैलिक स्टेज का पार्ट है। फैलिक स्टेज में बच्चे के द्वारा आइडेंटिफिकेशन को यूज किया जाता है ताकि वो अपने पेरेंट्स जैसा बन सके। क्लियर है? तो according to the Freud, child adopts parental standards, traits and habit through that is identification. Regression क्या है? ये भी एक डिफेंस मैकेनिज्म है। इसमें व्यक्ति क्या करता है? लेस मैच्योर बिहेवियर शो करता है। क्या करता है? लेस मैच्योर बिहेवियर शो करता है। That means उसका जो बिहेवियर है उसके एज के अकॉर्डिंग नहीं रहेगा। जैसे कोई बच्चा, उसकी डिमांड अगर पूरी नहीं हो पाती तो वो बच्चा रोने लगता है, ये उसका एज अप्रोप्रिएट बिहेवियर है। लेकिन वो बच्चा जब बड़ा होने के बाद अगर उसकी डिमांड पूरी नहीं हो पाती तो वो क्या करता है? वो क्राई करता है, रोता है। तो अगर बच्चा रोता है तो समझ में आता है, लेकिन एक बड़ा व्यक्ति अगर रोता है तो वो हमको लगेगा कि कैसा इमेच्योर बिहेवियर शो कर रहा है। ठीक है, तो वो जो बिहेवियर है वो किसका एग्जाम्पल है? रिग्रेशन का एग्जाम्पल है। लेस मैच्योर बिहेवियर शो करना, the behaviour which is not appropriate according to the age, if the person reflects that that behaviour, that condition is known as the regression. Imitation का मतलब होता है नकल करना, उस व्यक्ति की एज इट इज कॉपी करना, जो कि किसका पार्ट है? सोशल लर्निंग का एक पार्ट है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन मॉडिफाई किया गया है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? According to the Freud, Freud को बीच में ले आए, child adopt parental standard traits and habit through. तो अब हमको फ्रूड की स्टेज के थ्रू आना पड़ेगा और यहाँ पर कौ, कौन सा मेथड यूज होता है वो है आइडेंटिफिकेशन। ठीक है, इंट्रोजेक्शन जो होता है वो प्रोजेक्शन डिफेंस मैकेनिज्म का अपोजिट है। प्रोजेक्शन, इंट्रोजेक्शन जो होता है वो प्रोजेक्शन का अपोजिट है। प्रोजेक्शन में पर्सन अपने ट्रेट्स को किसी दूसरे पर्सन के ऊपर प्रोजेक्ट करता है, जबकि इंट्रोजेक्शन में पर्सन किसी दूसरे पर्सन के ट्रेट्स को अपने ऊपर प्रोजेक्ट करता है। तो दोनों में अपोजिट डिफरेंस है, प्रोजेक्शन एंड इंट्रोजेक्शन। ठीक है, तो अगर ज्यादा डिटेल में आपको पढ़ना हो तो आप हमारा जो डिफेंस मैकेनिज्म वाला टॉपिक है, जब मैंने इसको पढ़ाया था उसकी वीडियो आप देख सकते हैं, वहां पर आपको कंप्लीट और डिटेल डिस्क्रिप्शन इसका मिल जाएगा। तो बात करते हैं फ्रूड का। तो फ्रूड ने कौन सी थ्योरी के अंदर, साइकोसेक्सुअल थ्योरी के अंदर पांच स्टेजेज होती हैं, जिसमें से फैलिक स्टेज के अंदर ये पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन दिया है और उसमें किसकी बात की है? आइडेंटिफिकेशन की बात की है। तो आपका आंसर होगा डी।
Next question is all among the following are the role of community psychiatric nurse. जो नीचे लिखे हुए हैं उनमें से कम्युनिटी साइकेट्रिक हेल्थ नर्स जो है उसके सभी रोल हैं, केवल एक को छोड़ करके। क्या community health nurse mental health nurse counsellor का काम करती है, क्लाइंट एडवोकेट का भी काम करती है, क्राइसिस वर्कर का भी काम करती है, लेकिन मैक्सिमम जो कंट्रीज हैं उसमें nursing को ड्रग प्रिस्क्राइब करने का राइट्स नहीं है। तो ऑब्वियसली क्लियर ऑप्शन है इसमें, आपको ज़्यादा इसमें प्रेशराइज होने की जरूरत नहीं है। Next question is the most common serious adverse effect of using flumazenil to reverse benzodiazepines overdose. Overdose, benzodiazepines की ओवरडोज को रिवर्स करने के लिए हम क्या करते हैं, फ्लूमाजेनिल देते हैं। इसको हम सीक्वेंस से पढ़ते हैं। अल्कोहल विड्रॉल, अल्कोहल विड्रॉल को मैनेज करने के लिए हम क्या देते हैं, बेंजोडाइजेपिन्स देते हैं। क्या देते हैं, बेंजोडाइजेपिन्स देते हैं। इसमें से बेस्ट चॉइस जो आती है वो आती है क्लोरडाइजेपॉक्साइड। क्या आती है, क्लोरडाइजेपॉक्साइड। अगर क्लोरडाइजेपॉक्साइड ऑप्शन में ना हो तो फिर हम कोई दूसरा बेंजोडाइजेपिन्स जो कि ऑप्शन में है उसको हमको ढूंढना है। अब हम कह रहे हैं कि बेंजोडाइजेपिन्स की ओवरडोज हो गई, बेंजोडाइजेपिन्स की क्या हो गई, ओवरडोज हो गई। अल्कोहल विड्रॉल को मैनेज करने के लिए हम बेंजोडाइजेपिन्स दे रहे हैं, लेकिन बेंजोडाइजेपिन्स की ओवरडोज हो गई, जैसे नींद की गोलियां हैं, लोराजेपाम, सॉरी एल्प्राजोलाम, एल्प्राजोलाम जो है वो नींद की गोलियां, ठीक है। अब किसी को नींद की गोलियां लिखी, ये भी क्या है, बेंजोडाइजेपिन्स है। कोई स्ट्रेसफुल कंडीशन में या किसी अनहेल्दी कंडीशन में व्यक्ति ने बहुत सारी नींद की गोलियां खा ली, मतलब क्या हो गई, ओवरडोज हो गई, बेंजोडाइजेपिन्स की ओवरडोज हो गई, तो उस कंडीशन में आप कौन सी मेडिसिन दोगे, फ्लूमाजेनिल। कौन सी दोगे, फ्लूमाजेनिल, ठीक है। अब ये कह रहे हैं कि reverse benzodiazepines overdose, benzodiazepines overdose को रिवर्स करने के लिए फ्लूमाजेनिल दे रहे हो, तो आप फ्लूमाजेनिल दे तो रहे हो, लेकिन इसका फिर से एक साइड इफेक्ट्स होगा, इसका फिर से एक एडवर्स इफेक्ट होगा, और वो क्या होगा कि ये बेंजोडाइजेपिन्स रिसेप्टर्स को ब्लॉक करेगा। तो अगर बॉडी के अंदर बेंजोडाइजेपिन्स का लेवल सडनली डाउन होता है तो ये क्या करता है, सीजर्स प्रोड्यूस करता है। अगर बेंजोडाइजेपिन्स कोई व्यक्ति ले रहा है तो उसको एकदम से स्टॉप नहीं करना है। अगर बेंजोडाइजेपिन्स एक साथ स्टॉप कर दी तो ये उस व्यक्ति के अंदर सीजर्स प्रोड्यूस कर देगा। इसलिए ध्यान रखना है कि बेंजोडाइजेपिन्स जब पर्सन ले रहा है तो उसको ग्रेजुअली स्टॉप करना है, रिड्यूसिंग डोज में उसको स्टॉप करना है, सडनली उसको स्टॉप नहीं करना है, क्योंकि अगर सडनली स्टॉप हो गया और बॉडी में बेंजोडाइजेपिन्स की कमी हो जाती है तो ये सीजर थ्रेशोल्ड को रिड्यूस कर देती है, मतलब व्यक्ति के अंदर सीजर्स आने की संभावनाएं बढ़ जाती है। क्लियर है?
Next is the most appropriate initial goal for an adolescent patient with bulimia. Bulimia की बात कर रहे हैं, एक व्यक्ति जिसको कि बुलिमिया है उस वो अगर आपके पास आता है तो आपका इनिशियल गोल क्या रहेगा। देखिए ईटिंग डिसऑर्डर की हम लोग बात करेंगे। ईटिंग डिसऑर्डर, ईटिंग डिसऑर्डर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है बुलिमिया और दूसरा होता है एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया में व्यक्ति कम खाता है और बुलिमिया में व्यक्ति ज्यादा खाता है। कम या ज्यादा हम कैसे डिसाइड करेंगे? उस व्यक्ति की जो नॉर्मल रिक्वायरमेंट है, जो उस व्यक्ति की नॉर्मल डाइट है या नॉर्मल रिक्वायरमेंट है, उससे अगर कम खा रहा है तो एनोरेक्सिया, उससे अगर ज्यादा खा रहा है तो बुलिमिया। अब बुलिमिया में क्या होता है, यहाँ पर बिंज ईटिंग होती है। क्या होती है? बिंज ईटिंग होती है। बिंज ईटिंग मतलब ठूस ठूस करके खाना, व्यक्ति कम समय में बहुत ज्यादा खाना खा लेता है। प्लस इसके साथ होती है पर्जिंग होती है। पर्जिंग का मतलब होता है अब खाना तो खा लिया तो व्यक्ति को एंजाइटी होगी कहीं मैं मोटा नहीं हो जाऊं, तो उस वजह से क्या करेगा वो बाथरूम में जाकर के क्या करेगा, उस खाने को बाहर निकालेगा, उल्टी करेगा। तो अपने हाथों की उंगलियों को डाल करके वो अपने थ्रोट को रिफ्लेक्स करेगा ताकि आपके स्टोमक का जो कंटेंट है वो बाहर आए। वो कहलाती है प्रक्रिया पर्जिंग कहलाती है। ठीक है, तो ये किसके फीचर्स हैं? आपके बुलिमिया के फीचर्स हैं। किसके हैं? बुलिमिया। तो बुलिमिया में क्या होता है, बिंज ईटिंग होती है प्लस पर्जिंग होती है। ठीक है, अब ये कह रहे हैं the most appropriate initial goal. अब इनिशियल गोल क्या होगा आपका, कोई पेशेंट अगर आपके सामने आता है तो इसमें है पहला कंट्रोल ईटिंग बाउट्स। आपको पेशेंट के अंदर ईटिंग बाउट्स को कंट्रोल करना है, मतलब पेशेंट जो ज्यादा खाना खा रहा है उस आदत को कंट्रोल करने की कोशिश करनी है, उसके शेड्यूल को मेंटेन करना है ताकि उसके अंदर पर्जिंग को कंट्रोल किया जा सके एज वेल एज एंजाइटी को कंट्रोल किया जा सके। दूसरा है identify anxiety causing situation. Yes, हमारा गोल ये रहेगा कि हम व्यक्ति के अंदर ऐसी सिचुएशन को आइडेंटिफाई करें जो कि उस कॉज को आइडेंटिफाई करें जो कि उसे बिंज ईटिंग करने के लिए मोटिवेट करती है। ठीक है, तो ये हमारा गोल रहेगा ऑब्वियसली, लेकिन ये इमीडिएट गोल नहीं है, ये हमारा लॉन्ग टर्म गोल है कि हम कॉज को आइडेंटिफाई करें, उस कॉज को सॉल्व आउट करें। हमारा इमीडिएट गोल क्या है? कंट्रोल ईटिंग बाउट्स, ताकि उसके अंदर जो और हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस होने जा रही हैं उस हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस को प्रिवेंट किया जा सके। Control shopping for large amount of food, हम व्यक्ति को मोटिवेट करें, कंट्रोल करें कि वो ज्यादा खाने का सामान ना खरीदे, तो ऐसा हम कर सकते हैं बिल्कुल, लेकिन ये एक इनिशियल गोल नहीं रहेगा। ठीक है, ये हेल्पफुल है ताकि व्यक्ति की जो थिंकिंग है ज़्यादा से ज़्यादा खाना खाने की उसको कंट्रोल किया जा सके, लेकिन इसका डायरेक्ट इमीडिएट इफेक्ट व्यक्ति के ईटिंग बिहेवियर पर नहीं है। Year eat only limited meals, केवल कम खाना खाना, तो ये हम नहीं कर सकते क्योंकि व्यक्ति जो होता है, क्योंकि उसको अगर खाना खाने की, ज़्यादा खाना खाने की आदत है और आप उसको सडनली लिमिट कर दोगे तो ये व्यक्ति के अंदर एंजाइटी या फ्रस्ट्रेशन कॉज कर सकता है, ठीक है। तो ऐसा हम सडनली नहीं कर सकते, ये हम ग्रेजुअल प्रोसेस के द्वारा कर सकते हैं। तो यहाँ पर इनिशियल गोल क्या है आपका, control eating bouts. Next is which of the following drug is used to treat withdrawal symptoms of alcoholism. Alcoholism के विड्रॉल सिम्टम्स को कंट्रोल करने के लिए अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में पढ़ा था कि अल्कोहल के विड्रॉल सिम्टम्स को कंट्रोल करने के लिए हम बेंजोडाइजेपिन्स देते हैं, जिसमें ड्रग ऑफ चॉइस क्या है आपकी, क्लोरडाइजेपॉक्साइड, ठीक है। नालोक्सोन एंड नाल्ट्रेक्सोन जो है वो opium, opioid, opioid receptor antagonist है। नालेक्सोन, नालोक्सोन एंड नाल्ट्रेक्सोन क्या ओपियोइड रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है। तो इसको अपन कब देंगे, ओपियम टॉक्सिसिटी में यूज करते हैं। किसमें यूज करते हैं, ओपियम टॉक्सिसिटी में यूज करते हैं, ठीक है। ब्यूप्रोपियोन जो है वो कौन सी ड्रग है, एंटी डिप्रेसेंट्स। कौन सी ड्रग है, एंटी डिप्रेसेंट्स कैटेगरी की ड्रग है, जिसको कि डिप्रेशन के केस में यूज किया जाता है। अल्कोहल विड्रॉल में ध्यान रखना है, डिटॉक्सिफिकेशन शब्द आ जाए या फिर अल्कोहल विड्रॉल शब्द आ जाए, आपको बेंजोडाइजेपिन्स ढूंढना है। और क्लोरडाइजेपॉक्साइड क्या है, ये बेंजोडाइजेपिन्स है। क्लियर है? तो ऑप्शन क्या है इसमें, C. Next question is a 35 year old male patient, एक व्यक्ति जिसकी उम्र कितनी है, 35 साल है, डिस्चार्ज्ड ऑन डाइसल्फिराम, उसको क्या दिया गया है, डाइसल्फिराम दिया गया है as maintenance therapy for alcohol dependence syndrome. Disulfiram को मेंटेनेंस थेरेपी के रूप में भी दिया जाता है और डिटरेंट एजेंट के रूप में भी दिया जाता है। कौन सा एजेंट, डिटरेंट एजेंट के रूप में भी दिया जाता है और मेंटेनेंस थेरेपी में भी दिया जाता है। डिटरेंट एजेंट का मतलब होता है बिना बताए शराब छुड़ाए, मतलब पेशेंट अगर शराब नहीं छोड़ रहा है तो आप उसकी खाने में ये ड्रग मिला दीजिए, उसको कैसे भी करके ड्रग दे दीजिए। तो जब पेशेंट अल्कोहल कंज्यूम करेगा और ये ड्रग ऑलरेडी आपकी बॉडी में प्रेजेंट है तो उसके अंदर एक डाइसल्फिराम मेथनॉल रिएक्शंस होगी जो कि एक अनप्लीजेंट रिएक्शन है और उस अनप्लीजेंट रिएक्शन की वजह से पेशेंट डर के मारे शराब को पीना छोड़ देता है, ठीक है। तो पेशेंट ने शराब को कंज्यूम करना छोड़ दिया, खुद से भी छोड़ दिया, तो भी आप उसको मेंटेनेंस थेरेपी की, अब व्यक्ति दोबारा से शराब को हाथ नहीं लगाए। मेंटेनेंस थेरेपी का मतलब होता है व्यक्ति शराब छोड़ चुका है या व्यक्ति ड्रग छोड़ चुका है और वो दोबारा से उस ड्रग को यूज ना करे, तो उसके लिए जो हम मेजर्स यूज करते हैं, जो मेडिसिन यूज करेंगे, वो कहलाएगी मेंटेनेंस थेरेपी। तो मेंटेनेंस थेरेपी हो चाहे डिटरेंट एजेंट हो, इसमें दोनों में किस मेडिसिन को यूज किया जाता है, डाइसल्फिराम को यूज करेंगे।
The nurse should education patient to avoid which of the following product. Nurse को किस प्रोडक्ट को खाने से मना करना चाहिए? अगर पेशेंट को डाइसल्फिराम दे करके भेज रहे हैं कि आपको इसको कंज्यूम करना है, तो नर्स को कौन सी एडवाइस करनी चाहिए कि आप पेशेंट जो है वो कौन सा प्रोडक्ट नहीं यूज कर सकता? कार्बोनेटेड बेवरेजेस, मतलब जिसमें कार्बोनेटेड बेवरेजेस का मतलब क्या हो गया, आपके कोल्ड ड्रिंक्स हो गई, चीज हो गया, पनीर, रेड मीट हो गया, या आफ्टर शेव लोशन। तो आफ्टर शेव लोशन जो है उसको खाने से मना करना चाहिए, क्योंकि जो एडिक्ट होते हैं वो ऐसी किसी भी चीज को खा लेते हैं जिनके अंदर अल्कोहल होता है। तो आफ्टर शेव लोशन के अंदर क्या होगा, अल्कोहल होता है। तो ये अल्कोहल डाइसल्फिराम के साथ रिएक्शन करेगा और क्या क्रिएट करेगा, डीईआर, डाइसल्फिराम एथेनॉल रिएक्शन। तो इसलिए आफ्टर शेव लोशन को नहीं खाना है, तो इस कंटेंट के लिए मना करना है। Next is a 65 year old man with Alzheimer's. एक व्यक्ति जिसकी उम्र पैंसठ साल है और जिसको कि क्या है, एल्जाइमर्स है। Exhibit frequent episodes of emotional lability. Episodes of emotional lability मतलब बहुत जल्दी जल्दी उसके इमोशंस आ रहे हैं, ठीक है। Which of the following interventions is most appropriate for this patient. इस पेशेंट के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त इंटरवेंशन कौन सा होगा? तो देखिए जो अल्जाइमर वाले व्यक्ति है उनके अंदर इमोशनल कंट्रोल खत्म हो जाता है, वो बहुत जल्दी या तो गुस्सा हो जाते हैं, चिड़चिड़ा जाते हैं, या बहुत जल्दी रोने लग जाते हैं, ठीक है। तो इनके अंदर इमोशनल कंट्रोल खत्म हो जाता है। तो ऐसे व्यक्ति के लिए क्या मोस्ट अप्रोप्रिएट इंटरवेंशन रहेगा? पहला ऑप्शन है आपका लॉजिकली एक्सप्लेन द रियलिटी. आप रियलिटी को लॉजिकली एक्सप्लेन करिए। अब आप उम्र देखिए कितनी है, 65 ईयर, एल्जाइमर डिजीज है, क्या इम्पेयर्ड हो जाता है, कॉग्निटिव एबिलिटी इंपेयर्ड हो जाती है। क्या इंपेयर्ड हो जाती है? कॉग्निटिव एबिलिटी इंपेयर्ड हो जाती है। मतलब व्यक्ति को आप लॉजिक समझाओगे उसको कोई समझ में नहीं आएगा, तो ये ऑप्शन आपका काम नहीं करेगा। Reduce environmental stimuli to redirect attention. आपके एनवायरनमेंट में जो भी स्टिमुलाई है, मतलब ऐसे स्टिमुलाई जो कि इस व्यक्ति के इमोशंस को एग्जागरेट करते हैं, उस स्टिमुलाई को हटा दिया जाए तो ये हमारे लिए एक बेस्ट ऑप्शन है कि दूसरे ऑप्शन पर काम किया जाए। इससे अच्छा है कि जो चीजें आपको परेशान कर रही है उसको हम हटा दें। Next is try humour to alter the patient's mood. आप कोई चुटकुला सुना सकते हैं, कोई हंसी मजाक कर सकते हैं ताकि पेशेंट का मूड चेंज हो जाए, लेकिन ये भी इतना काम नहीं करेगा क्योंकि फिर वही बात कि यहाँ पर कॉग्निटिव एबिलिटीज इंपेयर्ड है। Explore the cause of altered mood, हमें कारण पता लगाना चाहिए, लेकिन साथ के साथ हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि पेशेंट के अंदर क्या नहीं हो, इमोशनल बस्ट आउट ना हो। तो ये एक मेथड हो सकता है, लेकिन ये इमीडिएटली पेशेंट के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं डालेगा। तो आपका प्राइम रेस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है कि हम एक स्टिमुलाई फ्री एनवायरनमेंट क्रिएट करें जहां पर इस तरीके के पर्सन आसानी से रह सके।
Next question is a person who is taking monoamino oxidase inhibitor MAOI must avoid taking. देखिए ऐसे व्यक्ति जिनको मोनोअमीनो ऑक्सीडेज चल रहा है MAOI, उनको टायरामिन रिच फूड नहीं खाना चाहिए। ऐसे प्रोडक्ट्स जिसमें टायरामिन होता है ऐसे प्रोडक्ट्स को कंज्यूम नहीं करना चाहिए। तो ये आपको एज इट इज याद करना पड़ेगा। Aged cheese and red wine ऐसे प्रोडक्ट हैं जिसमें टायरामिन ज़्यादा होता है, ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स में नहीं होता, मिल्क एंड फ्रूट जूसेस में नहीं होता एंड टोमेटो प्रोडक्ट्स में नहीं होता। Aged cheese and red wine ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिसके अंदर टायरामिन होता है, इस वजह से इन प्रोडक्ट्स को अवॉइड करना चाहिए। Next is which of the following is the priority nursing diagnosis. इनमें से कौन सा प्रायोरिटी nursing डायग्नोसिस है for the patient with BPAD, bipolar affective disorder. Bipolar affective disorder क्या होता है, जिसमें मैनिया एंड डिप्रेशन दोनों कंडीशन प्रेजेंट होती है। ये क्या है, नॉर्मल मूड, लेकिन एक बार में एक ही एपिसोड प्रेजेंट होता है, या तो व्यक्ति के अंदर मेनिया रहेगा या फिर डिप्रेशन रहेगा। एक टाइम में एक ही एपिसोड प्रेजेंट होता है, या तो मेनिया रहेगा या डिप्रेशन रहेगा। ठीक है, अब इसमें पूछा है which of the following is the priority nursing diagnosis. Diagnosis क्या बनाओगे प्रायोरिटी वाला, जिसमें पेशेंट एग्जिबिट करता है extreme excitement, delusions and command hallucinations. जिसमें व्यक्ति एक्साइटेड है, मतलब व्यक्ति वायलेंस शो कर सकता है। एक्साइटमेंट का मतलब क्या होता है, ओवर एक्टिविटी होना, तो ओवर एक्टिविटी की कंडीशन में व्यक्ति वायलेंस शो कर सकता है। डिल्यूजन्स है, उसके अंदर गलत विश्वास है, और हेल्यूसिनेशन, कमांड हेल्यूसिनेशन मतलब उसको हेल्यूसिनेशन में कोई कमांड कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर प्रायोरिटी इंटरवेंशन, प्रायोरिटी डायग्नोसिस क्या होगा, impaired social interactions. Impaired social interaction होगा क्या, altered sensory perception, risk for other directed violence. एक व्यक्ति जिसके अंदर इस तरीके के सिम्टम्स हैं, यहाँ पर सोशल इंटरेक्शन इम्पेयर्ड नहीं होता। सोशल इंटरेक्शन जो है ऐसे स्किजोफ्रेनिया वाले पेशेंट में अल्टर्ड हो सकता है। अल्टर्ड सेंसरी परसेप्शन ये आपका आंसर है, क्योंकि हेलुसिनेशन भी यहाँ पर हो रहा है, इसलिए अल्टर्ड सेंसरी परसेप्शन आंसर हो सकता है। लेकिन यहाँ पर प्रायोरिटी डायग्नोसिस क्या है, प्रायोरिटी जब भी बात करते हैं तो यहाँ पर सेफ्टी की प्रायोरिटी आती है। ठीक है, जब भी हम बात करेंगे प्रायोरिटी की तो वहां पर हम देखेंगे कि हमारा या पेशेंट खुद अपना नुकसान नहीं कर ले। तो risk for other directed violence, तो ये भी आपका जो है डायग्नोसिस बन सकता है। अल्टर्ड थॉट प्रोसेस भी डायग्नोसिस बन सकता है। ठीक है, क्योंकि क्या हो रहा है, डिल्यूजन्स हो रहा है। लेकिन प्रायोरिटी की बात करें तो प्रायोरिटी पे तो क्या जाएगा, risk for other directed violence. तो पहले इसको कंट्रोल करना है ताकि व्यक्ति अपने को या किसी दूसरे को रिस्क नहीं पहुंचा सके।
Next is which of the following model. अब यहाँ पर हमारे पास मॉडल्स हैं that suggest psychological disorders results from acquiring dysfunctional ways of thinking and acting. इनमें से जो सोशल मॉडल है, सोशल मॉडल क्या कहता है कि व्यक्ति के अंदर साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स किसकी वजह से आती हैं, सोशल फैक्टर्स की वजह से आती है। सोमैटिक मॉडल क्या होता है, यहाँ पे कहते हैं कि किसी फिजिकल प्रॉब्लम की वजह से, फिजिकल कंडीशन की वजह से क्या आती है, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आती हैं। बिहेवियरल मॉडल क्या कहता है कि हमारा एबनॉर्मल बिहेवियर, अगर हमारे एबनॉर्मल बिहेवियर को कंट्रोल नहीं किया जाए बचपन में तो वो आगे चल करके वो हमारा बिहेवियर एबनॉर्मल बन जाता है। नेक्स्ट इज कॉग्निटिव मॉडल, हमारा थॉट प्रोसेस जो है वो हमारे अंदर साइकेट्रिक प्रॉब्लम क्रिएट करता है। अब इसने पूछा है कि psychological disorder results from acquiring dysfunctional ways of thinking, तो थिंकिंग से रिलेटेड है, तो थिंकिंग वर्ड किसके रिस्पेक्ट में यूज किया जाता है, कॉग्निशन के रिस्पेक्ट में यूज किया जाता है। तो कॉग्निशन का मतलब होता है थिंकिंग, थिंकिंग का मतलब होता है कॉग्निशन। तो नाम से क्लियर है कि इसके लिए कौन सा मॉडल काम में आएगा, कॉग्निटिव मॉडल काम में आएगा। क्लियर है? तो जब भी हम कॉग्निशन की बात करेंगे या कॉग्निटिव प्रोसेस की बात करेंगे, वहां पर मेनली किसकी बात होगी, थॉट्स की बात होगी, थिंकिंग की बात होगी। तो अगर इस तरीके के क्वेश्चन आ जाए जहां पर थिंकिंग वर्ड आ रहा है तो समझ लीजिए कॉग्निटिव वर्ड भी साथ में आएगा। क्लियर है? और बाकी अगर आपको इनका मतलब, सभी का मतलब पता है तो वेल एंड गुड है, तो आपको लिए इसको आंसर करना आसान हो जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न में ऐसा कौन सा मॉडल जो कि सजेस्ट करता है कि साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स जो है वो डिसफंक्शनल वेज ऑफ थिंकिंग की वजह से आते हैं, मतलब हमारे सोचने का जो तरीका अगर गलत होता है उसकी वजह से आते हैं। तो आपका आंसर होगा डी, कॉग्निटिव मॉडल। तो आज की वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो में उम्मीद है कि आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। इसके साथ साथ आपको इन क्वेश्चंस में जो कंसेप्ट बताए गए हैं वो भी समझ में आए होंगे।